सो हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मक्खी, मच्छर, जूं, चीचड़ के बारे में कि आप किस प्रकार से इन परजीवियों को अपने पशु के शरीर पे आने से रोक सकते हो, इसकी रोकथाम कैसे कर सकते हो या फिर इसका इलाज आप घर पे कैसे कर सकते हो। बड़े ही सिंपल, इजी टू यूज मैं आपको एक इलाज बताऊंगा। तो अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Subscribe नहीं किया है, नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर आप हमारे YouTube channel MUKHTIAR PETCARE को Subscribe कर सकते हैं। Subscribe करने के बाद अपने बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। सो अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो अगर आप अपने पशु के शरीर पे मक्खी या फिर मच्छर या फिर जूं, चीचड़ किसी भी प्रकार के परजीवी की रोकथाम करना चाहते हैं और ये काफ़ी इजी टू यूज़ रहने वाली है, इसके लिए आप कौन सी मेडिसिन यूज़ करें या फिर कौन सा घरेलू नुस्खा आप यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये एक कॉमन प्रॉब्लम है, जैसे ही गर्मी का सीजन जो है या गर्मी का मौसम स्टार्ट होता है तो ये लाजमी है कि आपके पशु के शरीर पर जो है ये परजीवी उत्पन्न होंगे ही होंगे, मक्खी मच्छर ज़रूर आएंगे, जूं चीचड़ पैदा ज़रूर होंगे। तो उसको रोकने के लिए आपको कौन-कौन से स्टेप जो है उठाने हैं या फिर किस प्रकार से आप इनको रोक सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एक मेडिसिन के बारे में कि आप एक मेडिसिन का यूज़ करके किस प्रकार से आप इनको रोक सकते हैं। तो इसके लिए बहुत सी वैसे तो मेडिसिन उपलब्ध हैं, या इंजेक्शन्स आते हैं या फिर मेडिसिन आती हैं अप्लाई करने के लिए, वो काफ़ी कॉस्टली पड़ती हैं। तो उससे बचने के लिए अगर आप इसकी पूरी डिटेल चाहते हैं तो आप हमारी पहले की दो वीडियो देख सकते हैं जो मक्खी या फिर मच्छर जब जूं चीचड़ के ऊपर है, आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। उसमें मैंने काफ़ी सस्ते या फिर चीप जो है घरेलू नुस्खे बताए हैं जिससे आप अपने पशु का इलाज कर सकते हैं। जो आपको आई बटन या फिर एंड स्क्रीन में मिल जाएंगी, हमारे चैनल पे जाकर भी आप देख सकते हैं इसे। तो अब बात करते हैं कि आप कौन सी मेडिसिन अब यूज़ करें जो काफ़ी सिंपल टू यूज़ हो, ईजी टू यूज़ हो, जिससे आपको ज़्यादा कोई दिक्कत भी नहीं उठानी पड़े, आपको कोई इंजेक्शन भी ना लगाना पड़े और आपके पशु के शरीर पे जूं चीचड़ पैदा ना हो। तो इसके लिए आपने डॉक्टर जॉन की टिक वेट मेडिसिन आती है, होम्योपैथिक मेडिसिन है, यूज़ करनी है। काफ़ी बढ़िया मेडिसिन है, बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसको देने का जो तरीका है, आपने दस बूंद लेनी है टिक वेट की और आपने इसे एक चौथाई हिस्सा रोटी लेनी है या फिर आधी रोटी ले सकते हैं, उस पर दस बूंद डाल के आपने अपने पशु को देना है। दिन में तीन बार देनी है, तीन दिनों के लिए देनी है। उसके बाद आपने इसकी डोज कम करके आपने दिन में दो बार कर देनी है, जब तक ये पूरी बोतल जो है फिनिश नहीं हो जाती। तो इस तरीके से आप अपने पशु के शरीर पे किसी भी प्रकार का जूं चीचड़ उत्पन्न होने से रोक सकते हैं। तो इसके बाद बात करते हैं मक्खी या फिर मच्छर के बारे में कि आप किस प्रकार से मक्खी या फिर मच्छर से आप अपने पशु को बचा सकते हो या फिर इसका जो है रोकथाम कर सकते हो। इसके लिए एक सिंपल सा इलाज है। बहुत से पशुपालक जो हैं वो अपने पशु को नहाने के बाद सरसों के तेल की मालिश करते हैं, चाहे वो भैंस है चाहे वो भैंस पे तो ज़्यादातर ये होता ही है। तो इसके साथ आप जो है इलाज जो है गाय पे भी यूज़ कर सकते हैं, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपने सरसों का तेल लेना है, उसी सरसों के तेल में आपने नीम के पत्ते उबाल लेने हैं। नीम के पत्ते उबालने के बाद आप चाहो तो छिड़का कर सकते हो, स्प्रे कर सकते हो पशु के शरीर पे, या फिर आप सिंपली लगा सकते हो किसी कपड़े की मदद से, किसी भी तरीके से आप उसका जो है मालिश कर सकते हो अपने पशु के शरीर पे। इससे आपके पशु के शरीर में मक्खी या फिर मच्छर जो है नहीं आएंगे। अगर आप नीम के पत्ते नहीं उबाल सकते या आपको नीम के पत्ते नहीं मिलते हैं तो आपको बाज़ार में जो है नीम ऑयल मिल जाएगा। आपने 500 सौ एम एल सरसों के तेल में 100 एम एल जो है नीम का ऑयल मिलाना है। उसको मिक्स करने के बाद आपने हल्के हल्के हाथों से बहुत कम क्वांटिटी में जो है पशु के शरीर में इसे अप्लाई करना है। इससे आपके पशु को मक्खी या फिर जो मच्छर है उससे काफ़ी हद तक छुटकारा मिल जाएगा। आप इस तरीके से अपने पशु को मक्खी मच्छर से बचा सकते हैं। अगर आप चीचड़ों के लिए देसी इलाज की बात करें तो आपने 250 ग्राम नमक लेना है, उसको एक लीटर पानी में घोलकर पशु के शरीर में लगा सकते हैं। आप इसे गाय, भैंस, घोड़ा, ऊँट किसी भी पशु में लगा सकते हैं, लेकिन कुत्ता बिल्ली में नहीं लगाना है ये। तो इस तरीके से भी जो है आप अपने पशु को चीचड़ों से बचा सकते हैं। तो ये एक घरेलू नुस्खा है जिससे आप अपने पशु को चीचड़ से बचा सकते हैं। अब बात करते हैं मेडिसिन के बारे में, हमारी टिक बैट के बारे में कि उसकी डोज या फिर आप उसको देना कैसे, उसकी प्रॉपर डोज क्या रहनी चाहिए। तो ये मेडिसिन आपने दस बूंद देनी है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। लेकिन आपने ये ध्यान रखना है कि जेब पशु की जीभ को टच करनी चाहिए। इसके लिए अगर आप बूंद में नहीं देना चाहते हैं तो आधा एमएल आप सीधा पशु की जीभ पर छिड़का कर सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं। आपने ये मेडिसिन खाना खाने के एक घंटा पहले और खाना खाने के दो घंटे बाद में देनी है और आप इसने रिपीट करना है हर तीन महीने तीन महीने के बीच एक बार यूज़ करना है। तीन महीने तक आपके पशु के शरीर में जूं चीचड़ नहीं आएगा। तो ये हमारे कुछ घरेलू इलाज हैं जिससे आप अपने पशु को जूं चीचड़ से बचा सकते हो गर्मी के मौसम में। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो के बारे में पता चल सके और वो भी ये इलाज जो है अपने पशु का कर सकें, उनको भी मक्खी मच्छर या फिर जूं चीचड़ से रोकथाम कर सकें अपने पशु में। अगर आपको हमारी ऐसी वीडियो और चाहिए तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। ऐसी हमारी वीडियो को देखने और पसंद करने के लिए आपका बहुत बहुत।